सचिकाल जी मैं मनीशा थी हाजिरों चुकियां जी तो अडे सार्या पसंदी दा शोड डेली डोस लाके उमीद कर दियां तुछ सारे बिल्कुल ठीक ठाक होगे तंद्रुस्त होगे ते जिंदगी दा बहुत ही प्यारे तरीके दिना अनंद मानते होगे आज भी एक खास विशा होन वाला गालबात करने ली पर विशा किया यह मैं तो बात शोड़ा संगी बट आज एक सड़े वेड़े देवेच एक शक्स आया जी जिनन तो आपा बहुत सारे कुछ पुछना आया गल्ला करने आने जी डॉक्टर ने डॉक्टर जोती साओ जी उन अज एक ने जी आज के लाखाना है वी खुछना ऑ enormously मैं एक रहुत को पेंदी है और को दो सबस्धा भी एड़ासमेंट इतनी है, हाद चीज एजी हो गई है करने के लिए, तो बोडी को थोड़ी मेहनत करने के लिए हमें फिजिटरपी की ज़रवत पढ़ रही है बहुत सारे लोग काना पीना पीना बिल्कुल सही है, हो कैंदेर सी खांते भी बहुत वदिया है, बट फिर भी साड़ी लगता दुख देना है, साड़ी बावा दुख देना है, बात सिरफ खाने की नहीं है, आप जो डाइट ले रहे हैं, जो नुट्रिशन बाडी के अंदर जा रहे है, उसको बॉड़ी करना होगा। उसको बाडी को यूज भी तो गोड़ना होगा। dość गया है, जशे होसके लगे होटाआ कृक्श्वाइटों कशना है, जो अख लिए रफश्रेश करने हैं, एक्स्वाइस करने कर तो यूज बहुत करोगा जा है, नम तो के 這個 र जरूरी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंट करके ही फिट रह सकते हैं। आप अगर आपकी है तो आप फिट रह सकते हैं। इसा कुछ नहीं है कि आप सिरफ घंटों एक्सराइज करें। तो ही ठीक रहेंगे। थोड़ी देर हो पर रेगुलर हो तो ज्यादा बेटर है। ओखे ठीक है भी बहुत जरूरी है चीजा जही खानिया जरूरी है कसरत कर दे पहा रहें। जिद्धा वी जिम देवेची पसीना भी बहा रहें। बहुत जरूरी है कि खा रहें। जोटी जी थोड़ा जया हूं तुसी अपने बारे भी दस्तों फिर आपा कॉल्स भी लमागें। जोटी जाना चौंदेनी क्योंकि साथे सारे वीवर्स बहुत खोश होंगे अच्तान वे थे देखें। जोटी जी थोड़ा हूं तुसी कि थोड़ी रहन वाली हों। मेरी कि बार्फेशन सीथी बारे नगयर के मैंने पिर चोक्रा फॉड़ी आप्य। बेसिकली डील जब मैं करती हूँ हर एज ग्रूप के पेशिंट्स हमारे पास होते हैं बच्चे भी बजूर्ग भी डिपेंड करता है कि किस एज ग्रूप जिसे आजकल ओल एज जो है उन लोगों को भी काफी ज्यादा रेकुर्मेंट रहती है फिज तेरपी की स्पोर्ट में रियाबिलिटेशन के साथ काफी ज्यादा रेकुर्मेंट उनको आ जाती है बच्चे भी ठीट कर देऊ है ना बहुत है बच्चे भी ज्यादा बच्चे भी ज्यादा बिलकुल होते है अब जिसे बहुत छोटे बच्चे आजाएं मानो कुछ है उनको बच्चे उत पनुद्वा फोरी चाहिए गहाँ पीला से अद्सपेशलम केसज जो होते हैं ना तो मेरी hokya कंण्ड फोर सकते है आप उनको बोलो एक्सराइज करने के लिए नहीं करने बड़ते है और आपको अपना एक्सराइज करने का जो तरीका होता है फॉम ब बहुत जरूरी है ना बट अपना सबर ही टूटन लग जाना भी हाई तक कर दानी पर मैं नहीं हो सकता विद टाइम इन फील्ड आप वो नहीं टूट सकता पेशंस बहुत रखनी पड़ती है धीर धीर आई जाती है हाली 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 हाल प्रोटिस के बाद कुछ होर्मोनल चेंज जो आते हैं, उनकी वजह से उनकी बौन्स और जादा वीक होने लग जाते हैं, तो उसकी वजह से उनको ज़्यदा रिक्वार्मेंट रहती है इस प्लेड़ी तो अगर वह अर्ली एजे में इन चीजों का ध्यान रहे लेगे, तो ल पर बहुत जाता है तो हमें देखना पड़ता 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 है तो हमें देखना एक बार उनकी सुनने वाला कोई चाहिए होता है अगर हम उनकी अच्छे से सुन ले तो एक्षिली किसी भी पेशेंट के अगर हम सुन ले 90% of the things वो हमें अपनी हिस्ट्री में अल्रेडी बता चुके होते हैं बात यह कि हम सुनते कितना ध्यान से हैं सुनना वेल उनकी सुन लवे है जरूरी है ते उनकी ट्रीट करना वेल बहुत चंगा काम एक तरीके दिना जिससरे आपना तुसी कर देऊ क्योंकि हर कोई हैंडल नहीं कर पाना तुसी अपने पेशेंट्स कुडियां बहुत काटने कि नहीं आज कल आने लग गए हैं अब करने लग गए हैं वे टाइम ग्रोथ आ रही है अच्छा बहुत ज्यादा डिमांड आ वैसे फीजियोस हर्पेश्टी है तो तो तुसी अपने पेशेंट्स की में डील कर देऊ तो तो डाय थे क्लीनिका या फिर कॉल्स थे किस तरीके देना बैसिकली मेरी विजिटिंग रहती है ओन-call भी रहते हैं ओन-line भी रहती है तो according to patient to patient हम जिस तरह से उनके साथ convenience हो सके हैं तो चार्जस भी रीजनेवल होने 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 है बिलकुल बहुत ज्यादा है वी तो they can't afford on daily basis everybody can not afford it तो इसलिए थोड़ा reasonable ही रखते हैं अच्छा तो ही सारे आनो ठीक कर देओ जितो हड़ी टोटे दिया और ठीक कर देओ या दस देओ भी अच्छीज होने चाहिए बंदा कदे आप भी बुमार हो जाना है ना ता हुंदा कि मेननू भी कोई सांबन माला होवे हूं तो उसी देओ आप भी मार हो जाना था सब पहला यार के दिया ममा दी पर क्यूंकि बात हुंदा हो थी है केर सबकू चाहिए होती है बिल्कुल चाहिए जब हम ठीक है हमें उसका concern नहीं होता पर अगर हम बिमार होते है तो हमें किसी की कमी है तो ओकमी स्था मैसूस होने लग जाते ह आप जैसे अकेली रह रहे हैं, सम्ताइम्स भी फिल फ्री कि कोई नहीं है, ठीक है आप अकेली रहे हैं, अपनी मर्जी से इंडिपेंडेंट लाइफ चल रही है, बट जब बिमार होते हैं, तो फैमिली की बहुत याद आती है, कि कोई केर करने वाला चाहिए हुए, अच्छ तो उसकी स्माइल देखके सारी परेशानियों ऐसी दूर हो जाती है, जब भी ना दिल लगे, या तो उसके पास भाग जाओ, या उससे थोड़ी दिर बाते कर लो, दिल लग जाएगा, फिर प्रादा भी दिल नहीं लगदा हुना ता अट बगेर हैं, इस सरा तुस दासरे हाँ, हो जाता है, तो हम कई बार उसको अपने पास यहां ले आते हैं, कि मेरे साथ कुछ दिन रहे, छुटियां, इंजॉय करें, भाई बहन, अभी COVID के टाइम में, आप कह सकते हैं, स्कूल बंध है, तो थोड़ा जादा टाइम मेरे साथ स्कूल बंध हैं, तो थोड़ा ज जाना है, बहुत अखा नहीं होंदा कि हाँ, कोवीड प्रिकॉशन को थोड़ा सा मेंटेन करने के लिए, तफ हो जाता है, जिकाज एवरी टाइम आपको मास्क भी रखना है, तो उनको इन्फेक्ट होने का चांसे भी जादा हो जाते हैं, उनकी इम्यूनिटी ओलरी कॉंप कि अपना गाउन वेर करें, और पेशन्ट को देखने के साथ ही आप गाउन रिमूब करते हैं, ताकि वह इन्फेक्शन दूसरी पेशन्ट तक ना जाए, बिल्कुल जी, कि एरफुली चीज़ा करने हो बहुत जरूरी ने, ते होर भी आपा गला बाता करने हैं, जिकर तो दूसरी को एको आरी है, तुसरी कॉल का के पुच साकते हो, पार होन लाना पना जी, आपनों एक निका जाब ब्रेक का दें गला बात, ब्रेक तुबाद स्वागते जी, पर फिर सारे दर्श का दा प्रोग्रम डेली डोस देविच उमीद कर दियों, तुसारे बेकुल ठीक होता है अभी तक, उसमें आपको साथ में फिजियो जो है, वो लिखना होता है, मैंशन करना होता है, जब कंपलीशन हुआ बेसिकली डिग्री का, तो उससे पहले लगता था कुछ नहीं कर रहे है, बड़ जब डिग्री मिलते है फिर लगता है, अब तक की सारी कमाई ही है, जब के अलावा कुछ है ही नहीं है हारे पास, बिल्कुल है, वो अलागी फिलिंग हों दिया है, आप यानु जो मदर ते फादर बहुत ज़्यादा प्राउड फिल कर दे हैं, तुमने कुछ नहीं करना, और जब असके बाद आप कुछ कर लेते हो, या करने लग जाते हो, तन यह पर दे फिलिशल्फ के अपी कि आ आप की बारों बहुत ठोलेज कि ए दोलोरे है, जय मैंते हैं बकुल है, गै। की पार करना ख़ोशखरना जोरुतर जाए जोरुरी तक पार कना ओ रिछा एंक, फोल्कुल है, या हूं जोह नहीं से सभी होँगे है।, घ्ची नहीं आपको अपती से अछूले निख आओ अए रही पाँको दूलेगा निया चुन्हाला और भी उच्छाए है लोगों की सेटींग जोब दिए उन लोगों की specific chairs, जैसे उनके offices में जैसे chairs वगेरा होती है, या जैसे उनको बैठना पड़ता है, कई बार उनको पता भी नहीं होता है, कि long term में उनके setting इतनी ज्यादा हो चुकी होती है, उनको setting के विज़े से issues आने लग जाते हैं, बहुत जादा issues आने लग जाते हैं, बहु पूल आउट नहीं हो पा रहा था कुछ, then he came to physio, जब हमने उनके assessment के रिलीज किया, तो आपके back of thigh में एक muscle होती है, जैसको हम hamstring बोलते हैं, actually it's a group of muscles, उनको muscle sitting के विज़े से या जो chair की sitting position थे, जैसे tight बहुत हो चुकी थी, और जो chair का specific curvature था, जैसे वो बैठते थे, वो एक पॉइंट से उनको चुपती थी, जहां से उनकी nerve पे compression आ रहा था, हमने उनकी muscle release की, और उनकी chair change कर वाई, that's all, he recovered, really, जिए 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 इसा हो जाता है, issue बहुत बड़ा बना रहा था, मतलब, he was suffering every day, कि वो बैठ नहीं सकते, काम नहीं कर पा जाना था, कि उनको इतनी जिए ज़दा प्रोब्लम भेज करने पड़ रही थी, तो हो ता खोशी बाथ हो अगए हुगले हो नहीं कि मेरी chair change मेरी बिए जिए जिए बहुत चुगी मेल गी, बिल्कुल, मैं दलब हो जाता है, अगर patient ुख ए तो हम खोशे, बिल्कुल and thought day varga कोई होवे दोक्तर ते अप्वेस्लिण खोशी हो ना लो गोर लेगे प्वलुटर जान दियां वना डिया कोई अगर कोई कोई इसा है बुछना चाओंगे नहीं पुछाओंड है हलो सशिका मुझा पुछी का मुझा करते है थेहले कि हाल चालेए सब्सक्राइब तरीजिए प्रावब्म तो मैंनों कफी है भी कि मैं तान दस्तर सी मेरा नी री प्लेसमेंट हो और अधार नी हो थीक नहीं होया फिर दबारा हुन मैं जो स्थाना बैढ दिया चाल दीया मैंनों गोडे काफी तक्रीफ हुन दिया फिर अधार कि मेरे बैट वि अग्राइ थेज़ करें अग्राओं сलोफदी पालत। दो द्थित थारपी केmittel मिलनु गुप पालत। की कहना चाहब है डक्टर जोती है मैम बेसिकली आपको रिहाबिलिटेशन तो बहुत जरूरी हो जाती है जैसे गुटने आपका वजन लेने वाला जोड़ है सबसर जादा अगर वह अच्छे से वजन नहीं नहीं तो फिर बैक में भी दिक्कत आने लग जाती है उसकी वज़ टेस्टिंग लिए उसके रिगार्डिंग में कुछ नहीं कह सकती हूं उसमें जो भी आपकी रिपोर्ट साइंगे अग्टर अग्टर सुझ को फॉलो करेंगे हाँ जी मैं बेट करेंगे बिलकुल जरूर बगवान तरे अच्छा हो जी हम यह कहेंगे मैं भी बहुत अच्टी रहती थी बता नी यह जब से मेरा गुणने का प्रेशन हुआ तब से मैं ज्यादा ही थोड़ा से डाउन होगी हूँ मैं फ़ह जडी है न देख पर की दो होना है जाल प्रेशों करेंगे जूड़ चैयों करनी हुड से गोड़ा ग्राइस, बडी ओड तरा-अच्र को चै करेंगे पर डिपेंड करता है जैसे एज हो जाती है आपके नीज देमेज हो गए है जैसे हम ओस्ट्राइटिस बोलते हैं या जैसे घुटने आपस में फ्रिक्शन से गिज जाते है उसके बाद तो एक स्टेज ऐसी आ जाती है जहां पर आपके पास रेप्लेस्मेंट के अलावा और हमारा एंड ऑप्शन हम बोलते हैं कि लास्ट ऑप्शन है एदा कोई नुकसान था नहीं हुंदा है परसनों हुमन नुकसान नहीं आजकल टेक्नोलोजी के एड्वांस्मेंट इतनी है कि सर्जरी काफी सेफ हो गई है बहुत बेनेफिट है जी बिल्कुल तो लेकिन हम अगर करते रहें अपनी हैल्थ का वैसे ध्यान रखें तो मेक्सिमम में आप नी रिप्लेसमेंट जैसे सर्जरी से बच सकते हैं बट जहां तक है जैसे कई बार च्रोमा होते है एक्सिडेंटल केसिस आ गए जहां दैमेंज होगी पूरी तरह से जॉइंट वहां पर हम भी क अच्छा ओप्शन रहती है क्वालिटी ऑफ लाइफ बड़ अच्छी हो जाती है इसलिए चीक है अच्छी आपने बहुत फीट्र क्या है लेकि सारे देखी रहने है सब नू पता हिया तो तुसी आपने आपने फीट्र खंली की करते हो मुझे रुनिंग का बड़ा शॉक ह तो मुस्ली रहती है मेरी फीट्नेस की और मेरी डाइटरी हैबिट्स जो है इत हैल्दी है हलांकि विश्फुल एटिंग रहती है ऐसा कुछ फिक्स नहीं कि मुझे सिर्फ यह खाना है या यह नहीं खाना है बट कैलरी इंटेक आप कहलो वह कांटेड रहती है बहुत जाद कि परद लिए अबस्तु नोज उख जरूरी है तो आफ देक यह लोग्यापने अबस्तस बनिया जाती है पिकार्णी जोरी है उसके अलावा आप चाहते है कि आपको मस्सल्ब और अच्छी चाहिए तो आप वेट्रेनिंग कर सकते हैं फिकास रणिंग में आप लाट बहते करते हैं तो यह difference हो जाता है अच्छा सर्ट करना होवे हैं, जा जया करते हैं? मैं हिन्हों संव्जों कि च्छाईज नहीं कर देपिया अपनी जिंदी लाइफ देवें मारी मुटी ता कारी लेनी आपने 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 अपनो फेट रखंदे ली है अपनी बॉडी को ओवर्यूज करने की कोई जर्वेत नहीं है, धीरे धीरे आप इंटेंसिटी बढ़ा सकते हैं, सारे जॉइंट्स हैं आपके, आप पार्ट्स को डिवाइड करके एक्साइज कर सकते हैं, अपनी बॉडी को मिक्स करके प्रोग्राम बना सकते हैं, उसकी बेसिस पर अपके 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 बहुत अच्छी रहती है, घर पर इजली हो सकती है, कुछ एक्स्ट्रा चाहिए भी नहीं है, प्लन्क टोस्तुंच बहुत बहुत है, प्लेंक जये अपके नहीं करें दृू करती है, तो यिदो प्लन्क टोस्तुंच पूरे अपके infect होजा सब्सक्षे में प्लावारपनी लिए हो फैसरीध पोदी इसे। तो है वोज है कि हम हाफ से स्टार्ट कर सकते हैं या फिर वाल पुशुप से स्टार्ट कर सकते हैं शुरुबात करनी है कहीं से कर लाइट है इस तो इलावा कोई हो और या फिर यह स्टार्टिंगे विछ बहुत है यह स्टार्टिंग में चार पांच एकसराइज काफी रहती जरूरी जैसा कुछ नहीं है, बट साइक्लिंग एक अच्छी एक्सिसाइज की, जिन से की जा सकती है, जिसे ओन रोड साइक्लिंग करना लोग पसंद करते हैं, करें बहुत अच्छा है, आप कुछ है, जो कहेंगे हमें साइक्ल चिलानी नहीं आती है, अब हम इसे एज में सा साइक्ल के ओप्शन अवेलेबल है, आप वो कर सकते हैं, आपको इंजरी का भी डर नहीं है, आप बाहर नहीं जा रहे हैं, तो वहां से आप शुरू कर सकते हैं, बहुत अच्छी काला है जी, I think बहुत अच्छीयां लगी यंग दे लिए और ओल्ड एज पीपल, सब दे ल और छिर काला है, आपको जी,